अने ब्रण सीमा परक्रम, मान मंदर बर्चान दोहजार ग्यारों आज पंद्रमा पड़ा बितावली की अमा अश्या बहराक्त्री से दिन बुद्रुवारे को ग्रों ठुगाओं ने चड़ा हुए है प्रात्रिकर बागें से चलकर भूत गड़ी होते हो हम लोग बाजिना गाओं पहुंचें उसके बाज पारस अली सलाका अभूते हो यहां आए यहां आजुन लोगों का पड़ाई पड़ा हुआ है यह सारा क्षेत्र बाजिना के अंतर गताता है बाजिना और शीना वर्ती गाओं आए बाजिने गाओं का अपने आपने इस बहुत बड़ा इतिहास है जैसा इसका नाम है बाजिना उसी से यहां की लीला के बारे में भी पता चलता है बाजिना में गौाल बालों के साथ शेक्रिशने की अनेकों सम्हीद गोश्टिया हो थी यह जो क्षेत्र है यहां पास में एक मोरकी गाओं भी है मोरकी नोजील और बाजिना के बीच से होकर श्रिठापुर जी अपनी गायों का परावर्तन किया करते थी गौचारन करके यहां से श्रिठापुर जी की गायों लोटकर पुना बरज में जाते थी यह सारा शित्र गौचारन का है जहां गौचारन करते हुए प्रभून एगवाल वालों के साथ अनेकों संदर संदर गोप प्रीडाएं भी थी इस ख्षेत्र में जो जो भी बड़ी बड़ी संगीत गोश्चियां हुई उनको संदर के लिए अनेकों महाशक्तियां सरस्वति यादी देवियां भी यहां आये थी ब्रज में पहले हर समय नृत्य और्गान हुआ करता है नृत्य और्गान से ही ब्रज की पहचान है यहां का जो रस्मय नृत्य था रस्मय गान था उस नृत्य और गान की याद शी ठापुजी ने मत्रा अबड़ारिका की लिलाओं में भी याद थी जिस सन्य शीकश्म मत्रा को चले गए तो वहां शी ठापुजी को उदास देखकर एक दिन उद्धर जी महराजिया इसे पूछा कि प्रभू आपकी उदासता का क्या कारणा है तो प्रभू ने उद्धर जी को उद्धर दिया उद्धर ब्रज का रावरान मेरे से भुलाया नहीं जाता है जहां ब्रज में हम गोचारन करते हूँ यही नाचते थे गाते थे प्रभू ने एक भूजी को कहा है कि प्रभू ने प्रज करते थे प्रभू ने प्रज करते नावी ब्रज करते थे ब्रज करते नावी कुछ आओ, मौन यदिन विचु वैकनाई, विचु भी और वाक्ष दोहिनी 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 विचु भी और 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 व कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो को अजयां जाले ददे घर्वाने उदाओ मुह जज में रखना ही उदाओ जाले दे आओ मुह जज में रखना ही जाले दे जाले आओ जाले आओ मुह जज में रखना ही उदाओ जाले आओ मुह जज में रखना ही उदाओ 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 क्रिव क्रिव कर दे खना ही डाओ ड़ा र으को sau कि शज में रखना की nation ये मथुरा द्वारिका तो मुझे जेल की तरह लगते हैं ब्रज में गौर बालंग के साथ जो उनके जगर जगर संवील वुश्टियां की है उद्धा रह रहा कर मुझे उनकी यार आती है ब्रज गोपियों की जार ने कहा या दोहनी वहननी मतनों का लेप प्रिंखेंग नाज रुभितो प्छन नाज नाज नादो गायन दी चैनें अनुरप्त धिरो शुकंठो धिन्या वजस्त्रिय उरुक्रम चत्ते ये ब्रज वाती है जो कि गौध उहन के समय ने कृष्ण यस्टवाते हैं कृष्ण गुनगाते हैं चैने धान को उठना है घर को सीचना है गोहारना है बच्चों को खिलाना है ब्रज की गोपियां नेस्तरों में प्रेमाश को भरी हुए हैं और गदगद कंद से दिनराज कृष्ण गुनगाती है तो हर एक ब्रजवासी जो कि एक ख्षन ही बिना कृष्ण की तन बिना कृष्ण चर्चा के रह नहीं सकते था अन ब्रजवासीयों के कारुन ही इस्ति ठापदी ने जगा जगा ब्रज में संगीत गोष्ठ हैं यह क्षेत्र भी संगूत गोष्ठी का एक प्रधान अक्षेत्र माना जाता है यहां ज़र श्री कृष्ण ने संगीत गोष्ठी की तो अनेकों देवता अपने अपने तोलों को साथ देकर उनकी गोष्ठी में शामिल होने के लिए खाये बड़े बड़े देवता है इंदर अपना तोल अलत लेकर आये ब्रह्मा जी सरक्ष्वतियादी को साथ लेकर आये शिव जी भूगती दुर्वा गड़िष्टी को साथ लेकर आये और यहां ज़र श्री कृष्ण ने गोष्ठी की जिन श्री कृष्ण के बारे में कहा गया श्री कृष्ण ब्रज में एक स्रेष्ट नत की तरह नाचते और गाते थी उनसे बड़ा ना कोई नर्त्यकार ही हुआ ना कोई गायक ही हुआ भागोजी में जगे जगे संधीत गोष्टियों की चल्चा हुई है युगल गीत में आता है सवनशक्त सदो बधार सुरेशा शक्र शर्व परविष्ठी पुरोगा जब श्री क्रिश्ण गवाल वालों के साथ संधीत गोष्टिय करते थै deliver ऑर कीवल श्री परव वैल्वालों के समधीत गोष्टियों सब के सवस्धी सबसे है साथ में गोपक्रीड़ाई भी करते हैं वन्षी वाधम भी करते हैं गोपक्रीडाउं के बारे मुद्हागवजी में आता है विम्यद गोप चरनेशू विदवज़े अनेकों गॉल बालों के साथ जब श्री कृष्ण गोपक्रीड़ा किया करते से तो कि श्रीकृष्ण विलगतो है गोव प्रिला में बड़े चत्व में कुशल है वो आनंड दाइनी श्रीडा कैसी हुआ करती थी वहां लिखा है चकोर क्रॉंच चक्राहो भारत द्वाजांच बरिन्वत अनुरौते इसमें चत्वानां भीत वद्स व्याक्रिसंग है कभी तस चकोर की बोली बोलते हैं कभी क्रॉंच पक्षी की जोरी निकालते हैं कभी कोया की स्वर में स्वर मेलाते हैं कभी मेनस की तरह फूते लगते हैं कभी बंदर खुद्धी का फिर खेलने लगते हैं ऐसे अनुएकों क्रीडाएं गवारवायों के साथ श्रीकुष्ण ने ब्रज में उन्हीं स्थानों पर के इसलिए उनको विदग्द कहा कि गोफ बीडाव में श्रीकुष्ण बड़े चतुर हैं बड़े खुशर हैं जब वंशी बजाते हैं तो वा युगल गुत में कहा गया है कि वंशी बजाना श्रीकुष्ण ने कहीं से सीखा नहीं वंशी तो अपने आप ही उनको आ गई बेड़ु वात उरुधा ने कहीं सुक्षा किसी से सीखा नहीं है वंशी बजाना लेकिन जब वंशी को हाथ में लेते हैं और उसमें स्वर्की जातियों का विस्तार करते हैं तो उस समय शक्रमाने इंद्र शर्वमाने शिव परमेश्टी ब्रह्मा यह सब के सब अपने तोलों के साथ आकर प्रुष्न की एलू वादन को सुनते हैं उसको सुनते हैं लेकिन पहचान नहीं पाते हैं, अनुष्टित अस्वा यह नहीं जान पाते हैं कि कौन सा राग है, कौन सी सार राग है, जड़ती गाती खड़े रह जाते हैं, सम्मोइक से हो जाते हैं. ग्वाल वाल भी श्री कृष्ण के इस वेनुवादन की बड़ी प्रशंचा करते हैं, भागोष्ण जी में जगए जगए संदीत गुष्ठी का वन्नन आया केच्चिद वेनून वादयंदो धमांतह शनवानी केच्चद, कैसे हैं कि केवद श्री कृष्ण ही वंशी नहीं ब पानी के लगें जेतं हो श्रेंग जार रहे हैं जिस्वर में श्री कृष्ण वंते बजा रहे हैं उस स्वर से ग्वाल वाल सीमी बजा रहा है कहीं से कोयल गोल उठी तो गवार गवार ऐसे गायक है कि कोयल के स्वर्व से ही अने को राव की जात्मिया पैदा कर देते कहीं से भौरे गूज उठे तो भौरों के स्वर्व से ही अने को जात्मियों का नर्मा कर देते ऐसे गायक सुनसार में हर जगर नहीं करते हैं सुनसार में ऐसे गायक हैं नहीं है और शी ठापोजी तो जैसी वंशी बजाते हैं गवाल बाल भी उनकी वेड़ु वागन की प्रशंसा करते हैं श्री कृष्ण कैसी वंशी बजाते हैं बाल-बाल कहते हैं कि देखो हमारी कनईयां के बराबर वंशी संसार में दूसरा कोई भी नहीं बजा सकता। संसार में कोई क्या बजाएगा जब ब्रह्मा, शंकर, इंद्र, सरस्वती, गणे, शेशव, अपनी अपनी ग्रिवाओं को नीचे करके खड़े हुए हैं, समझ नहीं पा रहे हैं, क्या राग है, कौन सी साल है, तो फिर संसार में बहला कोई ऐसा विरू वादम कैसे कर सकता। इसी बात को सूर्दाइजी ने अपनी पद में लखाएगा, हरी के बराबर बेन, को ना बजाएगा, हरी के बराबर बेन, बोना मियावत, हरी के बराबर बेन, को ना बजाएगा, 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 हरी के ब क्वाल वाल कह रहे हैं कि हमारा स्कृष्ण जो है वो जल भी वन दे बड़े बड़े रश्यों में इसकी लीला का अस्वादम करने के लिए इस बड़े वनी का आश्यर लिया और जब यह वनशी वन्षी बल्याता है तो हमें दिखाई देता है बड़े बड़े श्री मनी चाहे वह दरवासा जियो मारकंडंड़ जी ओ व्यास जी ओ शुक्रे जी ओ आत्मा राम मुनी जी जी वह लेडू वादन करता है तो आकर नाच स यह उनको नचाता है, क्योंकि ब्रज में आकर जो नहीं नाचा वो तो अभागा है, इसकी एक क्रश्न है, बड़े-बड़े तपस्वियों को ध्यानियों को उनका ध्याना बंद कराके और वरिश्ची वल्या कर उनको नचाता है जग जीवाना विवेद मुने नागना हूँ जग जीवाना विवेद मुने नागना हूँ जग जीवाना विवेद मुने नागना हूँ जीवाना विवेद मुने डकूँ खरी के बरावर ले न hoping ना बजावे जग जीवेद मुने बरावर ले न implic ना बजावे कर दो कर दो चत्रान न पंचान न आदिक हूँ चत्रान न पंचान न आदिक हूँ चत्रान न पंचान न आदिक हूँ चत्रान न आदिक हूँ जाए चत्रान न आदिक हूँ चत्रान न आदिक हूँ चत्रान न आदिक हूँ चत्रान न तो चत्रान न आदिक हूँ है ड्हुत कर लांण चार मक्वालै ब्रह्मा व्सी पवर्प्राइश मटवर्वार्वार्व' जिय सब्सक्रिष्न की आज्ओन कर लिए हैं वे ट्रें की ुह फा embedded हैं वफ़्य कहां वुज्रही हैं नियिक और यम्रा आजओं सब्सक्राइश करें रहा हैं वाल बाल ये यमनातत वाल बाल ये रगणवाय कच्च जो बच्च चलावे कच्छ जुबाच्छ चरावे कच्छ जुबाच्छ चरावे कच्छ बरावर रहना को ना बजावे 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 कर दो कर दो कर दो कर दो किनारे को यमना की किनारे को श्री कृष्ण वन्ष्टी बजा रहा है भागोची ने वेडू गीत में कहा गया है कि कृष्ण की वन्ष्टी की भात्रा को गाये भी समझते थी जब शी ठापुर जी वंशी बढ़ाते थे तो जब वंशी दृत गती में बईती तो गाये भी समझ जाती कि अब तेरी चलना है वंशी रंबित बईती तो गाये समझ जाती कि अब धीरे चलना है वंशी की अगार बाई ओर से आई तो समझ जाती बाई ओर चलना है संचार यंत मनुवेण मुदीर यंतुर। वन्षी का अनुपर्ण कर रही है गाये, जैसे वन्षी बश्ची है, उसी के इसाथ से गाये अपने आपको उढ़ाल देती है। इस रियका कच्छ जो बच्छ चरा रही है। येवनादे तिनारे गौचारान करते हुए, बच्छों को चराते हुए श्रीप्रश्ण वन्षी बजा रही है। कृष्णी की वंशी बज रही है और गौईवाल प्रशन सा करें कि वाप नहीं हा तेरे बरावर वंशी को इस दर्मान दरी कोई नहीं बजा सकता है तेरी वंशी का घ्यान सुर नर मुनी सब कोई लगा रहे हैं तो सूदा जी असुद कोई बानी बनता सुर नर्मनी अखिल लोक में सुर नर्मनी अखिल लोक में कोई ना पार जुपावे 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 एसे श्री क्रश्न जिन की वंशी कारे कोई पार नहीं पापा है उन श्री क्रश्न को ये शोदा मरिया कभी दराती है, कभी नचाती है क्यों कि वो श्री क्रश्न भखत अथ है, शोदा जी ने कहा तिन को मात ये शोदारा आदी तिन को मात ये शोदारा आदी तिन को मात ये शोदारा आदी आगर माही शावे आगर माही शावे आगर माही शावे वर्ण के बरावर देरों को ना बजा ले सुर्ज प्रभुजो त्रिपाधाम वश्ण सुर्ज प्रभुजो त्रिपाधाम वश्ण सुर्ज प्रभुजो त्रिपाधाम वश्ण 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 जुकावे भर्ण के बरावर देरों को ना बजा ले जैश्श्री राधरी यहाँ हम लोग उने तो सोचा था कि गाववाले बड़े अच्छे लोग हैं और दिनबर से सब दर्शन करने आ रहे हैं जा रहे हैं परन तु अभी बता जा रहा है कि लोग यहां के जो बच्चे हैं बड़ा उदम कर रहे हैं एक रावती में भटगना चला रहे थे भी उसमें आग लगा दे पर और एक इनों ने वो माय की तुरह भी गिरा दी ऐसा आप लोगों को नहीं करना चाहिए अगर कोई भी जगाव में बड़ा बुड़ा हो भुजूर्ग हो जिसकी बात मानते हो अच्छे लड़के तो यहां आके इन लोगों को थोड़ा आप समझाए यह यात्रा है बाहर के इसमें लोग हैं सभी अरिश्टेट से आया हैं ब देखाए आप लोगों को बिगने करते हो आप सस्थंग में ऐसा तुमी सोजा तो हमने के इसा गावन चलो बूलो मंशी वादम दिर्ट प्यादी को लेकर गौल वालों के साथ यहां ऐसी बहुत सी रस्मई मीला हैं और भी इनके संगीत गोश्टी के अनेकों मावर्शों के पद हैं बेसे सूर्दैसी ने कहा रीज़त गौल रिजावत शार ठाकुर जी वंशी बजा रहे हैं गौल वालों को रिजा रहे हैं मौली वजावत सखन बुलावत सुबल सुदामा ले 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 वंशी बजाने में श्रीकृष्ण ऐसे विदद्ध हैं ऐसे चतर हैं कि अगर किसी सखा को बुलाना होता है तो वंशी में इसका नाम लेते हैं सवल को बलाते हैं कभी सुदामा को बलाते हैं कभी तोश को बलाते हैं श्रीयामा को बलाते हैं गौलवाल भी देखकर बड़ी प्रसंद हो रहे हैं कि कनईया वंशी में हमारा नाम गा रहा है हमारा नाम ले रहा है अपने वन्षी को ऐसा श्मारी नाम भी जानती है ठाकुल जी ने वन्षी को गौल वालों के हाथ में देदिया है कि तुम भी बजा कर देखो जड़ा तुम भी मेरा नाम निकालके देखो शाम कहत अब तुमहू बुलाओ अपने करते ग्वाला में देख मुरली लेले सबही बजावे काहू पे नहीं आवे रूब सूर शाम तुम्रे मुख बाज़त कैसे देखो राग अगे ग्वाल वाल वन्शी लेकर बजाने जगे तो ग्वाल वाला से तो श्रीकृष्ण का नाम निकलाई नहीं बोले का नहीं है तेरी वन्शी तो तेरे से ही बयेगी हम तेरी वन्शी में तेरा नाम नहीं ले सकते हैं तू ही बजा के रिखा अफर श्री कश्ण ने वन्षी बजाई रीज़त गौल रजावत शाम संदर ऐसे वन्षी वादन करके वन्षी बजा बजा कर गौल वालों को बेजा रहे तो यह जो हेडू आलन के लीला थी यह यही बाजना क्षित्र में है यहां के जितने भी यह सब गाह है यह सब सीमा वर्ती गाह है चाहे वो पारसौली है भूत गड़ी है सलाका है बरोड है यह सब बाजना क्षित्र के अंप्रगत आते हैं जहां श्री कृष्णगी ऐसे ऐसी संगीत गोष्टिया हुई जहां स्वयन ब्रह्मा शेव लक्ष्णी सब के सब अपने अपने तोल अपने अपने संभूगों के साथ आए श्री जी ने कृपा की महारात्री के शुब अवसर पर हम लोगों को यहां आज रात्री वास्तिया चुकि आज दिवाली भी है श्री जी इस दिवाल को इस परवग को किस प्रकार से मैं आपने इसका भी वर्मन ने संभूगों दिवाली के परवपर घर घर में गाओं गाओं में जगर जगर दीपक जलाई जाते हैं श्री जी जहां उनका भवन है ब्रह्माचल परवस के उपर जहां ब्रह्माची स्वैन परवस बने इसलिए इसको ब्रुम जुरी कहा करा उस ब्रह्मा सिर्परदस के उपर श्रीवी का महल है विश्वान भवन है चारो और सुंदर सुंदर दीपक जल रहे हैं अनिकों प्रकार के दीपक कहीं पांच दीपकों का संगु है कहीं ग्यारे दीपकों का संगु है चारों उनसे भवन को बड़े सुन्दर धूंते सजाया गया श्री जी अपने भवन में सिंगो पौर पर लिले का विशाखा महासक्षियों के साथ बैठी हुई परवत के उपर भवन है परवत के उपर बैठ कर चारों और अनिकों गावों की शुभा को निहा रही है सखिया बता रही है एक राधे देखो ये प्रियापुंड के दीपक है ये प्रेम सरोवर के दीपक है ये लंदगाओं के दीपक है तो श्रीजी इन दीपकों को देखर हच जाती है क्योंकि चार और दीपक की दीपक दिखाई दे रहे हैं इमानों आपाश मैंने को अफ्तारे खिल रहे हैं सखिया श्रीजी को दीपक दिखाने लगती है तो शीजी समझ जाती हैं कि सक्षिया मुझे प्रसम ने करने के लिए होगी तुम्लीला है कर रही हैं तो सक्षिया जब शीजी को बताने लगी कि मापट्शन इस लिए को लिखा थे पावदी की लीजा को दिन्ला भान धावन में जुरियर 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 दिन्ला भान में जुरियर दिन्ला भान धावन में जुरियर दिन् जोजी जगामग हो इनी तर जोजी जगामग हो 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 जगामग हो जोजी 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 जगामग हो प्रेम से रोपे मेरे किया हूं जो मामन मामन मेरे चुरियाई नीकल जोती जगावा मगो मेरे चुरियाई नीकल जोती जगावा मगो यह राधा कुंड गुघर धन यह राधा कुंड गुघर धन शमप रहे सब प्रश पे गावन जब रहे सब प्रश पे खावन कैसो दमक रयो ब्रिंदावन जोत दमक रयो ब्रिंदावन उचीश खर्द में बर्शाने देखोने दे सर्यो उचीश खर्द में बर्शाने देखोने दे सर्यो यह राधा मोगन में ज़र विकर्द देखोने दे इन ही दया जो भी दरवाव में हो अमधवन में सज्या ही तर जोटी जवाव में हो दोड़ा खार जवन में दुझे जोटी जवाव में हो प्रीन इसना कि खाया फिर नंदगाम को दिखाने लगें जलजा जी बारबार सुझी से नंदगाम का नाम दे रहें देखो राजे नंदगाओं कैसा संदर लगा है श्री जी भी चतुरे सखज गई कि बारबार रलता नंदगाओं का नाम लेकर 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 पायास कर रही है ये मुझे बारबार श्री कुछन की याद सिला रही है जैसे नंदगां को देखा नंदगां को देखा शीची बेसोत हो गई अपने जन की सर भी भूल राकी यरिता पहे सुनो सुकुमारी देखो नंद गाव ये प्यारी मुसकाई सुन्हार दुलारी देखत मगन घरी है प्यारी संदी सब सुद्धो देखत मगन घरी है प्यारी संदी सब सुद्धो देखत मगन घरी है प्यारी संदी सब सुन्हारी देखत मगन घरी है प्यारी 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 ये दुगाली की लेला हो इस क्षेत्र में ये जो परव आया ये भी शिजी की तरपा है इस क्षेत्र की लेला आप लोगों ने सुनी ये बाजना क्षेत्र है जिसका नाम भी बताता है वाक्ते बजाना है यहां श्रीकर्ष्ण ने गवाल बारों के साथ कभी गउचारन करते हुए वन्षी बजाई कभी गोश्ठी के अंदर वन्षी बजाई कभी मृत्य के साथ वन्षी बजाई और किवर श्रीकर्ष्ण नहीं नहीं वेडू, पानी, तलही, श्रंगई गवाल बारों नहीं किसी रिस्ताली बजापर श्रीकर्ष्ण को स्वर दिया किसी रिस्ताली बजापर श्रीकर्ष्ण को स्वर दिया किसी ने वेरू आगन करके श्री किसी के साथ जन्षी बजाए तो ये सारा क्षेत्र ही श्री ठापुल जी की संभीत गोश्टी का रहा है यहां प्रभु ने गवाल वालों के साथ अनेक अवास्ते बजाए जिससे श्रीत्र का नाम बाजना हुआ और जहां हम लोग बैठे हुए हैं सलाका और बरौट गाम के मज़िए ये सारा क्षेत्र बाजना क्षेत्र के इंदर गती लाता है इसलिए आप लोगों को बाजना क्षेत्र की लीला सुनाईए है अब अन्समें दो क्षेत्र करना आप लोगों को बाजना क्षेत्र को बाजना क्षेत्र की लीला सुनाईए है आप लोगों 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 क्षेत्र की लीला सुनाईए है वोगदां नहीं भुव स्षिन्गशने कर दो कर दो होगदयास बाद कि आड़े शाय वापका इंदा दाले की वादा आले की आदा आले की वादा दाले की वादा आले